हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो मैं डिसकस करने वाला हूँ कि किसे भी इस ट्रिंग को रिवर्स कैसे किया जाता है with और without using function तो यह last प्रोग्राम था जिसे मैंने बताया था कि कैसे perfect number डिस्प्ले करेंगे एक से 10,000 के बेज जो चलिए इस code को पहले delete करते हैं तो reverse string के लिए सबसे पहले मुझे integer variable चाहिए int i उसके बाद k और यहां से एक और char tab का variable चाहिए chr और इसको size हम दे रहे है 25 उसके बाद यहां पर printf function a लिखते है और double code के अंदर हम लिख रहे है enter any string उसके बाद gets function लिख रहे हैं और यहां पर हम इंटर करा रहे है chr उसके बाद for loop यहां पर use कर रहे है for यहां पर i का value start करें 0 से और chr of i not equal to null यह condition है और i++ उसके बाद के अंदर जाके increase करेगा और यहां पर और for loop से out होने के बाद एक printf function लिख रहे हैं और यहां पर मैंस प्रिंट करा रहे reverse strings is और यहां पर for loop चला रहे है for i equal to k minus 1 और यहां i greater than equal to zero i minus minus उसके बाद यहां printf function लिख रहे हैं print कराएंगे पहले सबसे पहले %c और यहां पर print कराएंगे caro i यही है code जिससे हम किसी भी string को reverse करा सकते हैं तो चलिए रन करके देखते हैं कि यह program सही सर्थ काम कर रहा है कि नहीं तो यहां पर output to girl यहां पर मैंने girl declare किया था chr डिकना चाहिए था चलिए फिर से execute करते हैं तो यहां पर हम enter करें student को enter any string enter करें student तो यह देखिए reverse होने के बाद reverse string is e सबसे पहले आ गया उसके बाद n है e है d है u ts सही काम कर रहा है उसके बाद फिर साहर में enter करते हैं एक नहाय string को hello तो यह देखिए o ll e h तो यह reverse string है hello का तो प्रोग्राम सही से work कर रहा है तो इसमे मैंने प्रोग्राम रिखा जिसमें मैंने कोई function का यूज नहीं किया बीना कोई function का यूज किया ही स्ट्रिंग को रिवर्स किया जाता है इस तरह कोड लिखकर अब मैं आपको इस प्रोग्राम का ड्राइरं करके दिखाने जा रहा हूँ ड्राइरं मतलब step by step कैसे प्रोग्राम execute होता है तो यहां पर कोड यहां पर कोड को debug किजेगा तो सबसे पहले control main function के पास आएगा उसके बाद यह अंदर जाएगा तो यहां पर मैंने दो integer variable लिया है पहला है i और दूसरा है k k का value initialize हुआ है 0 से उसके बाद one care tab का variable लिया है जिसका size मैंने दिया 25 care और ना में variable का chr और इसका size है 25 तो ज्यादा ज्यादा 25 character इसमें इंटर कर सकते हैं अगर ज्यादा करेंगे तो फिर exception हो जाएगा तो अगला variable है chr और इसके बाद यहां पर printer function है तो जो कुछ भी double code के अंदर है वो डिस्प्ले करेगा इंटर any string और जो कुछ भी यहां पर get function है तो जो कुछ भी इंटर करते है तो chr receive करेगा तो हम chr में इंटर कर रहे है chr l o तो से पहले indexing करें यह 0 index है उसके बाद यह 1 index है यह 2 index है यह 3 है और यह 4 उसके बाद यहां पर i का value start over 0 से और यहां पर chr of i chr of 0 position so 0 position पर h है h not equal to null जो कि सही condition है तो यह अंदर जागे k का value increase करेगा k का value 1 होगा उसके बाद i का value increase होगा तो i का value 1 है उसके बाद chr of 1 1 position e है e not equal to null जो कि सही है k का value फिर से increase करेगा उसके बाद i का value increase होगा और 4 position में o है तो o not equal to null जो कि सही है यहां पर k का value increase होगा k का value 5 और यहां पर i का value increase होगा तो यहां पर देखिए कोई value नहीं है इसका मतलब यह यहां पर rest यहां पर यहां पर index 20 और 4 तक यहां पर store करेगा null character अगर हम छोड़ देते हैं size में 25 दिया है तो 0 से लेके 24 तो 4 तक value रहेगा उसके बाद यहां पर 4 के बाद 5,6,7 और 24 तक यह null character को store करेगा यहां पर null character है 5 position पर तो यहां पर CHR 5 position null character not equal to null तो यह अंदर नहीं जाएगा यहां पर control हाएगा तो यहां पर reverse string तो यह output screen पर display होगा और यहां पर 4 i equal to k-1 k का value हो 5,5-1 तो i का value start होगा 4 से और यहां पर check करेगा 4 gradient 0 जो कि सही है यहां पर print करेगा % क्योंकि CHR वो character type है अगर यहां पर integer देते हैं %D होता है %C इसलिए है क्योंकि CHR तो CHR % से CHR i का value port है तो यह print करेगा CHR 4% value तो यह O print करेगा उसके बाद यह i का value decrease करेगा तो i का value 3 होगा उसके बाद 3 gradient 0 जो कि सही है तो यहां पर CHR इसलिए तो यहां पर 2 पोशिशन तो 2 पोशिशन में L है तो L डिस्प्लेई करेगा उसके बाद CHR में 1 होगा तो 1 gradient 0 जो कि सही है तो यहां पर CHR 1 पोशिशन में जो value है तो E डिस्प्लेई करेगा उसके बाद I का value 0 होगा तो 0 equal to 0 जो कि सही है तो यहां पर CHR 0 पोशिशन हो जो है तो वोशिशन पोशिशन पोशिशन इसलिए उसके बाद I का value यहां पे 1 जा जाएगा यहां चेक करें यह पारलॉप से आट हो जाएगा उसके बाद यहां पे तो यह output डिस्प्ले हो रहा है, यह 0 index पे आएगा, यह 1 पे आएगा, यह 2 पे, यह 3 पे, उसके दिए 4 पे. तो मैंने इंटर किया h e double l o, तो output मैंने पाया o double l e h, तो इस तरह से drive और steps होता है execution, इस program का, अपने आपको function का use करके किसी वे string को कैसे reverse करते हैं, उसका program और रिखने जा रहे हैं, तो चलिए इसको delete करते हैं, इस बार मैं function का use करूँगा, तो एक character variable चाहिए CH, इसका मैंने size 25 और दिया है, तो आप इसके size को increase कुछ भी दा सकते हैं, यह आपके ओपर depend करता है, आप यहाँ पी 55 भी लिख सकते हैं, तो इसके बार चलिए हम printer function लिखते है, तो printer function पे हम message print कराएंगे, enter any string, और उसके बार गेट function लेना पड़ेगा, यहाँ पे, CHR, input कराएंगे, उसके बार, यहाँ पे printer, फिर से लिखते हैं, यहाँ पे message कराएंगे, reverse, string is, और उसके बार यहाँ पे, एक बार और printer function लिख रहा है, और यहाँ पे, %s दे रहें, और यहाँ पे str, और reb, उसके बार चर यहाँ पे लिख रहें, बस इतना ही, str, rep आपको लिखना है, यह function है, जो कि कोई भी string को यह reverse करते हैं, तो चले कोड को execute करके देखना है, यहाँ पे error आ रहा है, okay, header file मैंने include नहीं किया, तो आपको भी header file include करना पर लेगा, as include, string dot, okay, string हाँ गया, string dot h होना चाहिए, जड़ी फिल से execute करा है, तो देखिए, इस बार error out हो गया, तो यहाँ पे enter कर रहें, h e ll o, तो यह देखिए output हाँ गया, o o l e h, और यहाँ पे enter कर रहें, friends, तो यह output हाँ गया, s last job से पहले आया, d s के बाद, e i r f, यह है, उल्टा हो गया, friends का यह उल्टा, तो इस तरह से हम किसी भी string को reverse कर तकते हैं, इस तरह मैंने use किया, hdr re function, reverse function का use करके, तो function का use करके हम लोग किसी भी string को reverse कर तकते हैं, तो आज की वीडियो में इतना ही तो मैं असा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगाओगा, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगाओगा तो प्लीज लाइक किजिए और मेरी चैनल को प्लीज सब्सक्राइब किजिए तो THANKYOU